हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा ट्रिपल मारकर टेस्ट क्या होता है, ये टेस्ट क्यूuğं कराया जाता है, ट्रिपल मारकर टेस्ट की नॉर्मल रेंज क्या होती है और साथ ही इसके प्राइस के बारे में जानेंगे, तो चलिए शुरु करते हैं नमबर वन ट्रिपल मार्कर टेस्ट क्या होता है ट्रिपल स्क्रीनिंग टेस्ट या ट्रिपल मार्कर टेस्ट प्रेगननसी के दौरान किया जाने वाला ब्लड टेस्ट है इस टेस्ट से ये पता लगाया जाता है कि होने वाले बच्चे को क्रोमोजोमल डिजीज होने का लो र इन तीनों हॉर्मोनों का लेवल प्रेगनेंसी के दौरान मापा जाता है ट्रिपल मार्कर टेस्ट क्यों कराये जाता है ट्रिपल मार्कर टेस्ट प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में खास कर 16-18 सप्ताह के दौरान किया जाता है इस टेस्ट की सलाह डॉक्टर्स सभी प्रेगनेंट महिलाओं को देते हैं ताकि उनके गर्भ में पल रहे शिशु में पनपने वाली दिक्कतों को पहचाना जा सके ट्रिपल मार्कर टेस्ट की नॉर्मल रेंज क्या होती है ट्रिपल मार्कर टेस्ट में आने वाले पैरामीटर्स नंबर वन एफपी इसकी नॉर्मल रेंज 10 से 150 नैनो ग्राम पर मिली लीटर के बीच में होती है नॉर्मल रेंज 9000 से 210,000 योनिट्स पर लीटर के बीच में होती है नॉर्मल रेंज लेस दन 4 एन मोल पर लीटर के बीच में होती है नंबर 4 ट्रिपल मार्कर टेस्ट कैसे होता है ट्रिपल मार्कर टेस्ट के लिए नॉर्मली बलड सेंपल लिया जाता है इस टेस्ट को करवाते समय एक डीटेल फॉर्म फिल किया जाता है जिसमें प्रेगनेंट महिला की डेट अफ बर्थ, सिटिजन शिप, हाइट, वेट और भी कई सारी बाते पूछी जाती है ये सभी डीटेल्स इस टेस्ट को करते समय देखी जाती है इस टेस्ट को करवाने जाने से पहले आधार कार्ड की फोटोकॉपी, अल्ट्रा साउंड की फोटोकॉपी और डॉक्टर का पर्चा जिस पर ट्रिपल मार्कर टेस्ट डॉ ने लिखा हो ये सभी डॉक्यूमेंट की फोटो कॉपी डीटेल फॉर्म के साथ देनी होती है नमबर फाइफ ट्रिपल मार्कल टेस्ट का प्राइज कितना होता है ट्रिपल मार्कल टेस्ट का प्राइज 3,000 रुपीज से 4,000 रुपीज के बीच में होता है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो